हेलो एब्रोवान, नमस्कार जो जगरनाथ, वेलकम बेक टो माई चानल किसे हैं आप सब लोग आई होब के बहुत अच्छे होंगे, मैं बहुत अच्छे हों तो आज वीकेंड है, साटेट में, मतलब फ्राइडे ही तो हम लोग थोड़ा सा वीक बीच जा रहे थे, चिल करने के लिए, मौनिंग में तो देर हो गया था, आठ बज गया था, तो थोड़ा सा धूप आ गया था फिर भी हमारा मन था कि बीच जा के थोड़ा सा बस ऐसे चिल कर गयाने के लिए तो अभी हम दोनों फैमिली निकल रहे हैं मेरे फ्रेंड के साथ, तो अभी हम बीच पे जाएंगी और धर थोड़ा सा मस्ती करेंगी और आप लोग ब्लॉग एंजय करिए, हम लोग बीच पहुंच के हैं कि अ कि टताए बर तंप रहे हैं कि ए रहे हैं कर दो कर दो कर दो दो जो तो ही ते के अ humanos裡 है जो along और त penser हैं… कि और त सिह जा में करना है разных जैं लीजे जैंद में लुद़ा हासा हूाँ प्यसित है जिलchu है लै वहे ही जा मैं जब का है जा है हुँ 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 किछ टुछ और बातां बाता है अब श्यूट। बज सैन लगेड़के लिए बंपस्पवा नानिंग भार बिनेंगेगा बंपस्स्यान आपस्यान आपि आपके बारेका हाग ताक भारे हम्सट बाद ही है हुआ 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 तो धीर सारी मस्ती के बाद हम लोग फिर 11 o'clock हो गया था उस टाम पे बहुत जादा धूपी हो गया था इतो जो पानी का रहे थे ना मतलब बीच का रहे थे वह बहुत ज्यादा हो गया था हुआ हुए इसलिए हम लोग घर पे निकल गये थे चुटी का यह Saysा कुछ जल्दी भी नहीं था फिर भी बहुत ज्यादा धूप निकल गये थे और बहुत ज्यादा भी नहा लिए दो खंटा तो हम पानी महीं बिताए फिर घर पे आ रहे हैं आइस अच्छी से नहा कि अपना दोनों फ्रेंड मिलके बेट रहे हैं टीवी देख रहे हैं वंजे करें उसका तो अधर मटन भी लेके आए हैं तो मटन बनेगा अज और उसके साथ रोटी रोटी नहीं राइस बनेगा तो हमारे उधर मटन के साथ राइस बहुत ही अच्छा वाला लंच होता है तो आई तो बहुत अच्छा लंच किये हम लोगों ने और आइस को उससे पहले मैंने आपल दिया था काने के लिए तो वह आपल खरे थी और उसके बाद हम लोग हमारा लंच किये तो आज का लंच राइस मटन करी आलू डालके तो वेस्ट विंगल और बुरी से साइड में नंवेज तो नंवेज में आलू तो मस्टी रालता है ने तो हमें अच्छा नहीं लगता तो और सालार उच के साथ देन इवनिंग को हम लोग लस्ची बनाए थे दखी के साथ और दो केली डाले थे और कुछ चाथ आइस की उप और उसके साथ हम लोग डाले थे मैंगो फ्लिपर की मिलक होता है नहीं तो आप मैंगो पल्क डाल सकते हैं तो उसको अच्छी से ग्राइन कर लिया इसमें में दही रेता है देन उसके बाद उपर में उपर से इसे हम स्भापोरेशन करेंगे में coconut से धिकार को काम Kommentare के बाद हम अधे डीर मिलक चोकलेट के ऊपर आड़ कर सकते हैं घर करें तो आप चाहिए तो बॉन भीता अब ही डाल सकते हैं दिनस्क के उपर आलमॉन और थोडा सा किसम भी डाला हुआ था तो ये हमारा कंप्लेट काल लस्ती बन गया है और इस टाइम पे लस्ती बिना का मन बहुत ज़ाड़ा करता है और बहुत ही अच्छा लगा था तो यह रहा हमारा फाइनल लुक तो बीच का भी थोड़ा बहुत फोटोसुट किये थे हम लोगों ने तो आई होप आप सब को आज का यह व्लॉग अच्छा लगा हो अच्छा लगा था लाइक कर देना मेरी चैनल का सब्सक्राइब कर देना जो भी नहीं है मिलती है करने वीडियो में बाइ बाइ